नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel में। आज का हमारा टॉपिक होगा लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि। वैसे तो मैंने इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हम लोगों ने इसको डिटेल में देखा है, लेकिन इसमें हम लोग केवल और केवल सहायक संधि की जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उन्हीं पर हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि जो वीडियो मैंने बनाया था डिटेल वाला वो काफ़ी लंबा हो गया था, क्योंकि उसमें लॉर्ड वेलेजली की दूसरी नीतियों को भी हम लोगों ने पढ़ा था। इसमें केवल हम लोग सहायक संधि के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं इस टॉपिक को। तो देखिए, लॉर्ड वेलेजली जो कि सत्रह सौ अंठानबे में बंगाल का गवर्नर जनरल बनकर के भारत आता है, मतलब बंगाल आता है, तो इसने जैसे ही यहाँ आया तो वैसे ही इसने सहायक संधि नीति को लागू किया। लेकिन भारत में सहायक संधि प्रणाली को शुरू करने वाला वेलेजली पहला व्यक्ति नहीं था। देखिए, सर्वप्रथम सहायक संधि प्रणाली को भारत में शुरू करने का श्रेय फ्रांसीसी बस्तियों के वायसराय डुप्ले को जाता है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे, डुप्ले ने सर्वप्रथम भारत में सहायक संधि प्रणाली को लागू किया था। बाद में सत्रह सौ अंठानबे में वेलेजली ने इस व्यवस्था को अच्छे तरीके से लागू किया, तो इसको ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो हम लोग सीधे आते हैं सहायक संधि की प्रमुख शर्तों पर। देखिए, सहायक संधि क्यों लाया गया था इसको थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो जो लॉर्ड वेलेजली था वो बंगाल जो कि अंग्रेजों के अधिकार में था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार में, तो ये जो है बंगाल का प्रसार करना चाहता था, मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में वृद्धि करना चाहता था। साथ ही अपने राज्य के आसपास ऐसे राज्य स्थापित करना चाहता था जो कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सहायक राज्य हो, मित्र राज्य हो, इस टाइप से। तो इसीलिए इसने जो है सहायक संधि की नीति को अपनाई और अपने आसपास जितने भी राज्य थे उन सब के साथ इसने सहायक संधि को अप किया था। बड़े बड़े राज्यों तक को इसने नहीं छोड़ा था, जैसे कि अवध हो गया, निजाम हो गया, मराठे हो गए, देखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं सहायक संधि की प्रमुख शर्तों पर। तो जो पहली शर्त थी, पहली शर्त ये थी कि जो भारतीय राजा जो भी सहायक संधि को स्वीकार करेंगे उनके वैदेशिक संबंध, वैदेशिक संबंध मतलब विदेश नीति कंपनी के अधीन होगा, वह कोई युद्ध नहीं करेंगे तथा अन्य राज्यों से बातचीत कंपनी द्वारा ही होगी। विदेश नीति मतलब कि जो राज्य है वो दूसरे राज्यों के साथ किस प्रकार की नीति बनाएगी, इस पर अंग्रेजों का पूर्ण नियंत्रण हो जाएगा सहायक संधि करने वाले राज्यों पर। तो वो जो राज्य है अंग्रेजों को पूछे बगैर किसी प्रकार की विदेश विदेशों से संबंध स्थापित नहीं कर सकेगा। देखो उस समय ना, जैसे कि मान लो हैदराबाद, हैदराबाद और जो नागपुर है वो दोनों एक दूसरे के लिए विदेश थे, क्योंकि दोनों अलग-अलग राजाओं के अधिकार में थे। तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो विदेश नीति पूरी तरह से अंग्रेजों के अधिकार में होगा। इसके बाद दूसरी शर्त ये थी कि सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों को अपने राज्य में एक ब्रिटिश सेना रखनी होगी तथा उस सेना का खर्च स्वयं उठाना होगा। देखिए अंग्रेजों ने क्या बोला लॉर्ड वेलेजली ने कि जो भी सहायक संधि करेगा उसको अपने राज्य में एक ब्रिटिश सेना रखनी होगी, वो भी खुद के खर्चे पर। मतलब अंग्रेजों की सेना उस राज्य में रहेगी और उस सेना का खर्च कौन उठाएगा, उस राज्य का राजा। इससे क्या होने लगा कि राज्यों के पास जो पहले से नियमित सैनिक थे ना, उनको बाहर कर दिया गया, बाहर निकाल दिया गया। भाई एक साथ दो दो सेना का खर्च थोड़ी ना उठा सकती है, क्योंकि अंग्रेजों का सेना का खर्च भी उठाना है प्लस अपने सेना का भी खर्च उठाना है। तो वो लोग अंग्रेजों की सैनिकों को भगा तो नहीं सकते थे, तो वो अपने नियमित सैनिकों को ही निकाल देते थे। तो इससे सैनिक बेरोजगार हो जाएंगे। आगे हम लोग देखेंगे लाभ हानि में। तो ये दूसरी शर्त ये होती थी। अगला तीसरा शर्त ये होता था कि सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों को अपने यहाँ एक ब्रिटिश रेजिडेंट रखना होता था। ब्रिटिश रेजिडेंट ये क्या होता था, एक अंग्रेज व्यक्ति को रखना होता था और उसके सलाह मशवरे से ही शासन वगैरह करना होता था। हालांकि आंतरिक मामलों पर अंग्रेज दखल नहीं देते थे, लेकिन जो भी बाह्य मामले होते थे ना, दूसरे देशों के साथ, दूसरे राज्यों के साथ जो भी संबंध होता था, उस पर इस ब्रिटिश रेजिडेंट का पूरा नियंत्रण होता था। तो ये सभी राज्यों को रखना होता था। अगला जो है शर्त चौथा, सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य अपने यहाँ अंग्रेजों को छोड़कर अन्य यूरोपियों को सेवा में नहीं रखेंगे। देखिए उस टाइम पे क्या था, भारत में यूरोप के बहुत सारे देश के लोग थे, अंग्रेज थे, फ्रांसीसी थे, पुर्तगाली थे, डच थे। तो ये सब जो है ना अलग अलग राज्यों में जाकर के काम भी करते थे, सेना में भी भर्ती होते थे, राज दरबार में भी तरह तरह के काम करते थे। तो अंग्रेजों ने ये बोला कि जो भी हमारे साथ सहायक संधि करेगा वो अंग्रेजों के अलावा दूसरे यूरोपियों को अपने यहाँ सेवा पर नहीं रखेगा। अगर रखना ही है तो वो अंग्रेजों को पूछ करके रखेगा, अंग्रेज चाहेंगे तो रख सकते हैं, नहीं तो नहीं। तो ये चीज़ था। अगला है पांचवा, कंपनी सहायक संधि स्वीकार करने सॉरी एक मिनट, कंपनी सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगी। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये वचन दिया कि जिसके साथ भी वो सहायक संधि करेगी उसके आंतरिक मामलों में दखल नहीं देगी। छठवां चीज ये बोला गया कि कंपनी सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्यों को अनेक प्रकार के शत्रुओं से रक्षा करेगी। मतलब जो सेना रखा जा रहा है ना, वो राज्यों की सुरक्षा के लिए रखा जा रहा है, ये बोला गया। तो ये शर्तें थी जो जितने भी सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य थे उनको इन्हीं शर्तों पर हस्ताक्षर करना होता था। अब देखते हैं सहायक संधि स्वीकार करने वाले राज्य। तो जो पहला राज्य था जिसने वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार किया वो था हैदराबाद। ध्यान रखेंगे हैदराबाद जिसने सत्रह सौ अंठानबे में सहायक संधि को स्वीकार किया था और इसने ना इसके यहाँ फ्रांसीसी सेना रहा करती थी, तो इसने फ्रांसीसी सेना को बाहर भगा दिया और अपने यहाँ अंग्रेजों की छह बटालियनें रख ली। और उसके खर्चे के लिए इसने शुरुआत में तो पैसा दिया, बाद में पैसा नहीं दे पाया ना, तो अपने राज्य का बहुत बड़ा हिस्सा अंग्रेजों को दे दिया। हाँ, ये भी होता था कि जो सेना रखते थे ना, उसके बदले में आप जो छोटे राज्य होते थे वो पैसा देते थे और जो बड़े राज्य होते थे वो कोई क्षेत्र दे देते थे अंग्रेजों को। तो निजाम, हैदराबाद का जो निजाम था, उसने शुरुआत में पैसा दिया, लेकिन पैसा उसको भारी पड़ने लगा, तो उसने जो है अपने राज्य का कुछ क्षेत्र अंग्रेजों को दे दिया था, जो इसने अपने यहाँ छह अंग्रेजी बटालियनें रखी थी ना, उसके एवज में। उसके बाद दूसरा राज्य था मैसूर। देखो मैसूर जहाँ का शासक टीपू सुल्तान था, तो 1799 में टीपू सुल्तान पर आक्रमण किया जाता है और ये जो है युद्ध में मारा जाता है और फिर मैसूर राज्य पर सहायक संधि थोप दी जाती है। उसके बाद अगला तंजौर याद रखिएगा। फिर उसके बाद अवध। देखो अवध में भी जो है सहायक संधि थोप दी जाती है और एक बड़ी सेना अवध में भी रखी जाती है। और अवध भी जो है ना इस सेना के खर्च के लिए अंग्रेजों को अपने राज्य का एक बहुत बड़ा क्षेत्र दे देता है। इसके बाद कर्नाटक ने भी संधि की, फिर सूरत ने संधि की। उसके बाद मराठा सरदार, देखो कुछ मराठा सरदारों के नाम आप लोगों को याद रखना है। सबसे पहले ना मराठा जो पेशवा था बाजीराव द्वितीय, इसने 1802 में सहायक संधि की, बसीन की संधि की थी 1802 में, और यही बसीन की संधि ही सहायक संधि थी। और बसीन की संधि जो कि सहायक संधि थी, इससे ना जो दूसरे मराठा सरदार थे वो बड़े क्रोधित हो जाते हैं और अंग्रेजों के खिलाफ हो जाते हैं और यहीं से फिर ना द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध शुरू हो जाता है। और बाद में फिर एक एक करके सभी मराठा सरदार हारने लगते हैं। भोसले भी हार जाता है, सिंधिया भी हार जाता है, होलकर भी हार जाता है और सब के सब जो है अंग्रेजों के साथ सहायक संधि करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से भारत के बहुत सारे बड़े बड़े राज्य और अनेक छोटे छोटे राज्यों ने वेलेजली की सहायक संधि पर हस्ताक्षर किया था। इनके अलावा और भी दूसरे कई सारे राज्य थे, जैसे कि कुछ राजपूत राज्य भी थे, हालांकि राजपूत राज्यों के साथ उतना सफल नहीं हो पाया। तो ये सब आप लोग ध्यान रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं सहायक संधि के लाभ। तो सहायक संधि के क्या-क्या लाभ हुए इसको हम लोग देखते हैं। तो देखिए सहायक संधि से ना जितने भी लाभ हुए सब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अर्थात अंग्रेजों को हुआ। पहला जो लाभ हुआ वो था कंपनी के प्रभुत्व में विस्तार। तो देखो कंपनी को ना बहुत सारे नए नए क्षेत्र मिल गए, जैसे कि हैदराबाद का जो निजाम था उसने भी कुछ क्षेत्र ब्रिटिश सेना के खर्च के बदले में दे दिया। अवध के नवाब ने भी कई सारा क्षेत्र दे दिया था। इसके अलावा जो सिंधिया होलकर थे, भोसले थे, इन्होंने भी बहुत सारे क्षेत्र अंग्रेजों को दे दिए थे ब्रिटिश सेना के खर्च के बदले में। तो अंग्रेजों के प्रभुत्व में विस्तार हुआ। दूसरा था सैन्य व्यय में बचत। देखो अंग्रेजों की जो सेना है वो भारतीय राज्यों के पास थी और उन्हीं के खर्चों पर वहां पल रही थी, तो अंग्रेजों को अपनी सेना के लिए कोई विशेष खर्च नहीं करना पड़ता था। तीसरी जो तीसरा जो फायदा था वो था कंपनी का राज्य क्षेत्र युद्ध से मुक्त। देखो कंपनी के जितने भी शत्रु थे सबको उन्होंने सहायक संधि में बांध लिया था। निजाम भी था, हैदराबाद भी था, मैसूर था, ये सब।
तो मराठे भी थे। तो इन सबको जो है संधि कर लिए, तो अब जो है युद्ध होने का उतना डर नहीं था। तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का राज्य क्षेत्र था वो युद्ध से मुक्त हो गया। अगला चीज था फ्रांसीसी प्रभाव की समाप्ति। देखो अंग्रेजों ने क्या बोला था सहायक संधि के तहत कि आप जो है मतलब देशी राज्य, वो लोग जो है अपने राज्य में अंग्रेजों के अलावा किसी भी यूरोपीय को नहीं रखेंगे। तो इससे जो फ्रांसीसी हैं उनका प्रभाव समाप्त हो गया। तो ये चौथा मतलब फायदा था। उसके बाद अगला है शांति स्थापना। देखो सहायक संधि के कारण ना जो बड़े-बड़े युद्ध हो सकते थे वो टल गया। 18वीं शताब्दी में बहुत सारे बड़े-बड़े युद्ध लड़े गए थे, तो उस टाइप का युद्ध 19वीं शताब्दी में देखने को नहीं मिलता है। क्यों? क्योंकि भारतीय राज्यों में अंग्रेजों की ही सेना रह रही है, तो अंग्रेज भला किससे लड़ेंगे, जिनसे लड़ना था उनके यहाँ उन्होंने अपनी ही सेना रख दी है, तो जो युद्ध होना था वो टल गया, तो शांति स्थापित हो गई। अगला है भारतीय रियासतों पर आसानी से नियंत्रण। देखो सहायक संधि के तहत अंग्रेज मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, उनका भारतीय रियासतों पर आसानी से नियंत्रण स्थापित हो सका कालांतर में। जब लॉर्ड डलहौजी आएगा ना, वो फिर इन राज्यों में किसी पर कुशासन का आरोप लगा देगा, किसी को बोलेगा कि तुम्हारा जो उत्तराधिकारी है वो वैध नहीं है, इस टाइप से छोटे-छोटे कारण बता करके इन राज्यों को अपने नियंत्रण में ले लेगा। इसके बाद अगला है आखिरी, भारत में अंग्रेजी राज्य की सुदृढ़ता। तो सहायक संधि से कहीं ना कहीं भारत में अंग्रेजों अंग्रेजी राज्य मतलब ब्रिटिश साम्राज्य की राज्य की सुदृढ़ता प्राप्त हुई, मतलब जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का साम्राज्य था उसको सुदृढ़ता प्राप्त हुई सहायक संधि से। तो ये सारे लाभ अंग्रेजों को प्राप्त हुए, भारतीय शासकों को कुछ भी लाभ प्राप्त नहीं हुआ। भारतीय राज्यों को जो प्राप्त हुआ वो था केवल और केवल हानि। तो देखते हैं क्या क्या हानियां उठानी पड़ी भारतीय शासकों को। तो देखिए पहला जो चीज था जो हानि, अपन कंपनी की सेना का आर्थिक बोझ भारतीय राज्यों पर। तो देखो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी सेना जो है भारतीय राज्यों के यहाँ पल रही थी और उसका जो मोटा खर्च है वो भारतीय राज्यों को देना पड़ता था, तो इसके आर्थिक बोझ के तले भारतीय राज्य दबे हुए थे। अगला है भारतीय राजाओं की सैनिक शक्ति का पतन। देखो भारतीय राजाओं के पास जो नियमित सेना थी ना, अपनी सेना, उसको उन्होंने बाहर कर दिया और उसके स्थान पर अंग्रेजों की सेना को रख लिया और उसका खर्च उठाने लगे, क्योंकि एक साथ वो दोनों का खर्च नहीं उठा सकते थे, इसीलिए उन्होंने अपनी सेना को बाहर का रास्ता दिखा दिया और वो जो सेना है बेकार हो गए और भारतीय राज्यों के पास अपनी कोई सैन्य शक्ति नहीं थी, तो वो लोग कभी भी चाह करके भी अंग्रेजों के विरुद्ध आवाज नहीं उठा सकते थे। हालांकि जो मराठे थे उन्होंने सत्रह अठारह सौ सत्रह अठारह में अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाई थी, जो तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था ना, लेकिन उसमें मराठों की बुरी तरह से हार हो गई थी।
उसका कारण यही सहायक संधि भी था। अगला है तीसरा, भारतीय नरेश के, भारतीय नरेश होना, नरेशों होना था यहाँ पर, भारतीय नरेशों के अधिकार क्षेत्र में कमी। देखो भारतीय जो शासक थे उन्होंने अंग्रेजी सेना के बदले अपने राज्य का कुछ कुछ क्षेत्र जो है अंग्रेजों को दे दिया, तो इससे भारतीय राजाओं के अधिकार क्षेत्र में कमी हुई। तो ये सब हानियां जो हैं किसको उठानी पड़ी, भारतीय शासकों को उठानी पड़ी। तो ये था सहायक संधि जिसमें अंग्रेजों को फायदा हुआ, भारतीय शासकों को नुकसान हुआ। आगे चल करके ना इसी सहायक संधि में छोटी-छोटी कमियां निकाल करके, मतलब इसी का फायदा उठा करके इन राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया जाता था। डलहौजी ने बहुत सारे राज्यों को सीधे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के राज्य में मिला लिया था। तो ये टॉपिक यही समाप्त होता है। मुझे पूरी आशा है कि ये टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। कहीं भी कुछ भी डाउट हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।